Big bazaar ब्रांड को ओन करती है Future retail और यहाँ पर लगभग चार लाख इन्वेस्टर्स ने पैसा भी लगाया हुआ है, दो लाख रुपए से कम का पैसा लगाया हुआ है। लेकिन इस वीडियो में मैं बात करूँगा क्यों अब Future retail रिस्क हो गया है, बहुत बड़ा रिस्क हो गया है और ये एक लेसन भी है। बहुत सारे इन्वेस्टर्स कहते हैं ना कि पचास रुपए वाला स्टॉक बताओ, चालीस रुपए वाला, सौ रुपए वाला स्टॉक बताओ, दस रुपए वाला स्टॉक बताओ। तो जो इन्वेस्टर्स चेज करते हैं वही दस बीस पचास रुपए के जो स्टॉक्स हैं जहाँ पर फंडामेंटल सही नहीं है, उनके लिए कहाँ क्या रिस्क होती है लाइव मैं आपको बताने वाला हूँ। और कैसे बहुत ही आसानी से, ये तो 2022 आ चुका है, 2021 में भी कैसे इस बिजनेस को अवॉइड कर सकते थे उसके बारे में बताऊँगा। सबसे पहले हुआ क्या है, रिस्क क्या है। देखिए, Future retail जो कि big bazaar को ओन करती है, उनको पैसा देना था, एक सेटलमेंट जैसा करना था, लगभग 3500 करोड़ रुपए का लोन देना था। किसको देना था? lenders को देना था, बैंक्स को देना था, जहाँ से भी उन्होंने पैसा लिया हुआ था। दिसंबर 31 से पहले उनको देना था या दिसंबर 31 को भी देना था। पे नहीं कर पाए, पे नहीं कर पाए, उसके भी रीजन है। ऐसा नहीं है कि कंपनी का कोई खराब मकसद थे, नहीं, कंपनी को जेन्युइनली जो अमेजन के साथ जो डिस्प्यूट चल रहा है तो उसकी वजह से बहुत सारे जो उनके एसेट थे तो वो मोनेटाइज नहीं कर पाए। बहुत सिंपल सा रीजन है जिसकी वजह से वो पेमेंट नहीं कर पाए हैं और, और क्योंकि वो मोनेटाइजेशन नहीं हुआ था। लेकिन ये चीज पता थी, ये रिस्क को हमेशा से बोला जा रहा था। अब उसके बाद क्या हुआ, केयर, care rating जो एजेंसी है उन्होंने रेटिंग को कर दिया डी, मतलब और इससे नीचे रेटिंग जाएगी नहीं। डी मतलब बिल्कुल रिस्क है, डी मतलब लोन सर्विस नहीं हो पा रही है, और ये डी का मतलब है कि भाई मतलब और इससे नीचे और रेटिंग जाएगी नहीं। अब रिस्क मैं आपको बताऊँ, बहुत सारे इन्वेस्टर जो अभी तो स्टॉक तो 60, 70, 80 तक भी गया हुआ था, कुछ लोगों ने वहाँ भी एंट्री ली होगी, लेकिन डी तो अभी हुआ है। आप कहेंगे कि चलिए अभी डी हुआ है, हमको तो पता नहीं था, लेकिन पहले भी बी की रेटिंग थी, बी की रेटिंग भी अच्छी नहीं कही जाती है। बी की रेटिंग था, credit watch with negative implication, ये सब था, लेकिन फिर भी इन्वेस्टर्स ने वहाँ पर इन्वेस्ट किया होगा। और देखिए एग्जैक्ट नंबर बताता हूँ, three lakh ninety five thousand seven seventy five investors थे। अब ये इन्वेस्टर्स जो है लगभग 4 लाख जो इन्वेस्टर्स है वो कहेंगे कि नहीं नहीं हमने, हाँ, नहीं नहीं ये कंपनी खराब है, हाँ या शेयर मार्केट को खाली लूटा जाता है, हमारा पैसा यहाँ पर नहीं बनता है। लेकिन सब कुछ इस कंपनी में इतना अच्छा नहीं था, लेकिन फिर भी आपने इन्वेस्ट किया, बिना जाने सुने इन्वेस्ट किया, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा रिस्क था। और आज देखिए 37% होल्डिंग इन्हीं इन्वेस्टर्स की है। सोचिए, बड़े-बड़े F I I D I S तो पहले से ही बाहर निकल चुके हैं, पहले से ही ये सब चीजें बड़े इन्वेस्टर्स को पता थी, तो वो पहले से ही थोड़ा किनारा कर चुके थे।
आराम से आराम से इसको अवॉइड किया जा सकता था। ये देखिए, यहाँ मैं स्क्रीनर दिखाता हूँ, बिल्कुल लाइव है। लाइव का मतलब है ये दो जनवरी का मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया हुआ है स्क्रीनर में। आप देखिए कैसे मैं इस बिजनेस में इन्वेस्ट भी करूँ। देखिए, बिजनेस में लॉस हुआ या फिर प्रॉफिट हुआ वो आपके हमारे हाथ में नहीं है। मैं यहाँ पर प्रोमोटर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, अमेजन डिस्प्यूट में मैं बिल्कुल नहीं जा रहा हूँ, यहाँ मैं आपकी हमारी बात कर रहा हूँ। यहाँ पर प्रोमोटर का जेन्युइन इश्यू हो सकता है जिसकी वजह से वो पेमेंट नहीं कर पाए हैं, मैं उसके बारे में जा ही नहीं रहा हूँ। अब देखिए, रिटर्न ऑन कैपिटल नेगेटिव था, रिटर्न ऑन इक्विटी कितना बड़ा नेगेटिव था, 134 नेगेटिव था, प्लेज था, ये सब मुझे लाल निशान ही लग रहे हैं। Earning before interest tax negative, sales growth negative, net profit margin negative, profit after tax negative. मतलब कोई ऐसी चीज जहाँ पर कुछ तो पॉजिटिव दिखे वैसा था ही नहीं। और ये मैं रेटिंग के पहले की बात कर रहा हूँ, ये शायद यही डेटा दो चार महीने पहले भी देखते तो ऐसा ही डेटा होता। ये नहीं था कि एक दिन में डेटा पूरा चेंज हो गया। ये प्लेज 50% है तो ये चार महीने पहले भी था, लेकिन फिर भी चार लाख इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर एंट्री ली और आज कहीं ना कहीं उन्होंने रिस्क में डाल दिया। मैं नहीं कहता कि ये 50 से कितना चला जाएगा, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, लेकिन रिस्क में वो उन्होंने अपने पैसे को जरूर डाला है। दोस्तों, इन्वेस्टिंग बहुत जरूरी है अच्छी कंपनी में, ऐसी कंपनी जो स्टेबल ग्रोथ करती रहे, आरओसी आरओई मजबूत हो, प्रॉफिट्स करती रहे, सेल्स ग्रोथ करती रहे, कुछ नहीं तो टर्न अराउंड भी करती रहे तो भी आप रिस्क ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर वैसा टर्न अराउंड वाली भी सिचुएशन नहीं थी, क्योंकि अमेजन वाला जो डिस्प्यूट था बहुत बहुत ही एक कहते हैं ना, बहुत ही ऊँचे लेवल तक पहुँच गया था। उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी, आप कुछ सीखे होंगे। ये जो एक्सपीरियंस हुआ है future retail का, अगर आपके पास स्टॉक नहीं भी है तो भी मुझे लगता है ये सब इंफॉर्मेशन आपको वैल्यू जरूर दी होगी। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you very much.